आज हम जो question discuss करने वाले हैं वो है एक और word problem और यह word problem भी आपका distance, speed and time पर based है और बहुत-बहुत important problem है आपके both के लिए, आपके finals as well as internals के लिए तो फटा-फट से देखते हैं कि इस problem को कैसे solve करना है और यह वाला question भी आपको बाकी सबी questions की तरह जो हमने वीडियोस बनाई है ज्यादा weightage और ज्यादा marks में पूछा जाता है तो इसे choice में लेने की बजाए या इसे छोड़ देने की बजाए या इसे गलत करने की बजाए आप अगर इससे सीख लेंगे तो आप लोगों का ही फाइदा है तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं कि इस problem को कैसे solve करना है यहाँ पर दिया गया है कि places A and B are 100 kilometers apart तो पहले हम लोग यहाँ पर इसका diagram बना लेते हैं ताकि आप लोगों को और clearly सारी चीज़ें समझ में आ जाए देखें वो clearly यहाँ पर कह रहा है कि दो places है guys एक है आपके पास place A and डूसरी place आपके पास यहाँ पर मैं बता देती हूँ as a destination B और उसने कहा है कि इन दोनों places के बीच का जो फासला है इन दोनों places के बीच का जो distance है वो इसने clearly question में mention कर दिया is nothing but 100 km तो यह दोनों जो points है यह दोनों जो places है वो एक दूसरे से 100 km की दूरी पर है on a highway और यहाँ पर इसने कहा है कि one car starts from A और इसी point A से वो बता रहा है कि एक car है जो start होती है यहाँ पर तो kindly bear with my drawing okay and यहाँ पर हम लोग कोई painting competition नहीं कर रहे है guys तो सिर्फ आप लोगों को समझाने की कोशिश की जा रहे है तो यहाँ पर एक वहिकल है जो point A से start होती है और एक और car है वहिकल है जो another point from B से start होती है और दोनों के दोनों same time पर start हो रहे हैं तो यहाँ पर हमारे पास एक और गड़ी को उतार लेते हैं guys इक और car बना लेते हैं हम लोग यह car तो है नहीं मैंकर जो भी है बस पाइय है तो समझ जा की car है तो अब यहाँ पर हमने दो points पर अपने वहिकल को place कर दिया है दोनों एक ही time पर start हो रहे हैं क्योंकि यहाँ पर जो keyword दिया हुआ है वो है आपका same time आगे वो कह रहा है कि if the car travels in the same direction but at different speeds they meet in 5 hours तो what do you mean by this अब इसका मतलब यह है कि car A और car B दोनो same direction में जा रहे हैं same direction में जा रहे हैं का मतलब यह है कि अगर यह इस तरफ आगे बढ़ रही है यह गाड़ी आगे बढ़ रही है तो A B जो है उसे follow करते हुए आगे ही बढ़ जा रहे हैं और after some time यानि कि उसने कहा है कि 5 खंटे के बाद suppose हम लोग एक और point ले लेते है C और यह दोनों गाड़ियां जो है यह point C पर आकर मिल जाएंगी अब यह कैसे possible हो सकता है एक गाड़ी आगे है और एक गाड़ी आपकी पीछे है फिर भी उसने कहा है कि दोनों जो speeds जो है से मैंने encircle कर दिया अपने question में तो speeds जो है दोनों की different है तो समझो यह वाली की speed जादा होगी तो फिर after some time जो है यह इसके साथ आ जाएगी और C पर दोनों गाड़ियां जो है वो meet कर जाएंगे और यह जो total procedure हो रहा है they meet in how many hours is nothing but in 5 hours the both the vehicles the both cars are going to meet तो यह तो हो गया हमारा first scenario या फिर हमारा first case कह लीजे आप लोग तो मैंसे यहां पर one डाल देती हूं और इसी one के साथ पहले हम लोग क्या करते हैं आपके equations को frame कर लेते हैं फिर मैं आपके second case पर discuss करते हूं तो हमें यहां पर decide करना है what are the speeds of the two cars तो हम solution यहां पर ले लेते हैं मैंने अभी second case न speed of the car from point A यानि कि जो A से start हो रही है P equal to x km per hour आप जीम कर लो फिर उसके बाद वैसे हम लोग next statement लिखते हैं कि let the speed of the car which is going to be starting from the point B जो आपके second point से start होने वाली है उसे हम लोग ले लेते हैं y km per hour और फिर यहां पर यह दोनों cars के case में उसने clearly दिया हुआ है कि distance जो है between the two cars be very careful यह between बोला जा रहा है तो distance between the two cars या between the points A and B जो है initial state में वो उसने लिखा हुआ is nothing but 100 km और उसने कहा है कि the time in which they meet is nothing but your 5 hours तो अब मुझे क्या concept यहां पर लेना है मैं यहां पर formula यूज करूँगी कि distance is equal to speed into time जी हा मुझे यह concept को इस सवाल में use करना है कि distance is equal to speed into time या फिर simply आप लिख लिजे D is equal to S into T का formula हम इस्तमाल करने वाले हैं आपर तो what is distance equals to speed into time अब यहां पर हम फटा फट से देख लेते हैं कि डोनों A और B points के बीच का difference तो 100 km है मैंकर अब हमें देखना है कि point A से चलने वाली गाड़ी ने कितना distance कवर किया है और point B से चलने वाली गाड़ी ने कितना distance कवर क कि दोनों गाड़ियां सी पर आकर मिल चुकी हैं तो पहले हम लोग case 1 ले लेते हैं कि जब हमारे वहिकल जो है वो same direction में travel कर रहे हैं यह में heading दाल रही हूं तो हमारा case क्या होगा तो first I am going to write down the distance travelled by car starting from point A starting from point A ले ले लेते हैं यहां पर तो क्योंकि हमें formula यहां पर लेना है distance is equal to speed into time तो आप लोग clearly screen पर देखें मैं क्या कर रहे हैं यहां पर speed जो हमने starting में ही a के लिए लिए है x तो मैं x लेती हूं और time जो है वो उसने question में clearly mention कर दिया है कि यह दोनों गाणिया first case में 5 hours के बाद meet करती हैं तो मैं time के जब कर 5 लिखती हूं और इस तरीके से मुझे मिलने वाला है sum 5 x और उसी तरीके से हम लोग next clause यहां पर लिख लेते हैं कि in the similar fashion distance travelled by car starting from अब हमें लेना है point B और इसके लिए भी हम लोग कर लेते है distance is equal to speed into time और अब second वाले की जो आपको speed मिलने वाली है वो है आपके पास y जो हमने यहां पर already assume कर लिया है तो y into हम लोग time वही है 5 hours तो यह हमें देगा 5 y तो इससे clearly हमें पता कर चल रहा है कि जो a है वो total distance जो है वो 5 x का कवर कर रहा है और b जो है वो total distance 5 y का कवर कर रहा ह है तो अब अगर आप देखते हो यहां पर हमें इसकी equation को कैसे frame करना है तो अगर आप figure को देखते हो तो मैं इसे finally ऐसे लिख लेती हूं कि यहां पर मेरे पास a है suppose यहां पर मेरे पास b है and c जो है वो इन लों का meeting point हो जाता है तो आप देख सते हो कि कितना कितना फासला कवर हुआ है that means अगर हम लोग point a से start करते हैं यहां तक c तक from point a till c तो हमने अभी निखाला है कि जो distance traveled है वो है 5x तो मैं यहां पर लिख लेती हूं easily 5x उसके बाद हम लोग जब start करते हैं यहां से friends that is b से याना कि जो car b से start हो रही थी उसने कितना distance traveled किया है तो यह भी आप देख सकते हैं यहां पर मैंने लिखा है 5y तो यह जो distance हो जाने वाला है यह आपका हो जाएगा 5y simply तो यह total जो है यह आपका यहां से लेकिए यहां तक 5x हो गया और यह 5y और पर starting में हमने कह दिया था कि a और b के बीच में जो distance आने वाला है वो है 100 km तो इससे आप लोग क्लियो क्लियो देख सकते हो यहां पर कि अगर मैं यहां से लेकिए यहां तक इस total distance में से मैं इतने पार्ट को minus कर देती हूं तो मैं पास कितना बज़ेगा 100 आप देख सकते हो screen पर 5x में से आप 5y को minus कर दो मतलब यह इतने पार्ट को मैं यहां पर यहां पर और इधर जो है वो cancel क कर रहे हो मतलब यह जो same part से मैं इंको cut कर दे रहे हो कि आप clearly देख सकते हो कि मेरे पास बस यहां से लेकिए यहां तक parallel part बच जाता है और यह जो parallel part है this is nothing but your 100 km तो बस मैं अब इसी को एक equation में frame कर देती हूं और मैं लिखोंगी कि this implies कि अगर मैंने total distance 5x में से मैंने यहां पर screen पर आपको clearly बताया हूँ है 5y को अगर हम लोग minus कर देंगे तो जो मेरे पास left over distance रहेगा वो screen पर है which is nothing but 100 अब हम इसमें से common निकाल लेते हो और आप लोग आपर heading लिख सकते है according to the problem ठीक है तो जब आप लिख देते हो कि according to the problem तो सब कुछ इसमें cover हो जाएगा 5 आप इसम equation number 1 आप लोगों की अब हम देखते हैं कि फटा फट से हम लोग equation number 2 जो है वो कैसे लेकर आएंगे और उसका figure क्या होगा अब आप question में देखो इसने का है कि if they travel towards each other they meet in 1 hour और पहले से इसने का है कि A and B के distance जो है बीच में 100 है मगर अब वो दोनों जो है एक घंटे में meet होने तो फटा फट से अब हम इसका figure ड्रौ कर लेते हैं जो हमारा केस 2 होगा तो केस 2 में देखे मैंने फिर से यहां पर point A बना लिया है और मैंने यहां पर point B बना लिया है and B very careful और इन दोनों के जो बीच का distance है वो 100 है starting से अब उसने का है कि यह जो दोनों गाडिया है अब यह यह दोनों गाडिया है यह, they are going to move towards each other. तो आप देखते हों कि यह इस तरफ जा रही है तो यहां से je B आली गाडी आएगी वो इसकी तरफ ही move होगी यह इधर की तरफ आएगी तो आप दिखते हो कि arrow head जो है वो दोनों opposite है een same directions नहीं, opposite है एक घंटे में, एक घंटे के टाइम के बाद एक ऐसा पॉइंट आ जाएगा, समझो वो पॉइंट C है, जब ये दोनों गड़ियां जो है, ये दोनों मीट हो जाएंगी, तो ये दोनों गाड़ियां जो है, भई टकर नहीं मारना, आक्सिरेंट नहीं कराना है यहाँ पर, ये तो आफ मूव हो रहे हैं, तो उपसिट डिरेक्शन में हेडिंग ले लेती हो इसकी, और उपसिट डिरेक्शन हेडिंग डालने के बाद, मैं फटा फट वही करूंगी, जो मैंने पीछे किया था, मुझो अलरड़ी पता है कि, डिस्टेंस बाइकार, फ्रम ए, जो हम लोग हमें question में यहाँ पर लिखा हुआ था, कि when they travel in opposite direction, they tend to meet in 1 hour, बस इसी का फरक आएगा, वहाँ पर 5X था, यहाँ पर आपको simply 1X या फिर X मिलेगा, फिर वैसे हम लोग ले लेंगे, the next one, that is nothing but your distance by car, from the point B, हम लोग को अब ले लेना है, starting from B, the distance is equal to speed into time, फिर से ले ले लेंगे, अब हमें करना क्या है, अब आप ध्यान से एक चीज़ को देख लीजेगा यहाँ पर, कि वहाँ पर तो हमने subtract किया था, मगर अब हमें देखना है कि यहाँ पर हमें क्या करना होगा, तो carefully आप लोग देख सकते हो कि A से लेके C तक, जब लोग मीट होते हैं, तो यहाँ से ज यहाँ से लीके यहाँ तक 1y, तो दूनों का आट करोगे तो 100 आजाएगा, तो अब फिर से हम लोग हेडिंग दाल देते हैं, फटाफट कि according to the problem, तो अब हम लोग लिख लेते हैं कि according to the problem क्या होने वाला है यहाँ पर, हम लोग को लिखना है कि जो distance है between the points A and B, वो हमें पता है, is nothing but equal to 100 km, और यहाँ पर clearly equation बन जाती है, x plus y is equal to 100, तो पीछे वाले में हमने minus किया था, इसमें हमें add करना है, यह equation number 2 हो जाती है, इसे हम reduce नहीं कर सकते है, अब हमें सिफ करना है, solving equation number 1 कर लेते हैं, फटाफट and 2 without wasting time, तो 1 जो है हमारे पास है, x minus y is equal to 20, और जो second equation आई है वो है, x plus y is equal to 100, फटाफट से solve कर लो, plus y minus y कट जाएंगे, 1x और 1x आपको देते का 2x, और यहाँ पर 100 plus 20 आपको देते का 120, और इसे मिलेगा x is equal to 120 upon 2 which is nothing but 60, अब put x is equal to 60 आपकी मर्जी है, जस equation में भी आपको दालना है, आप दाल सकते हो, मैं यहाँ पर use कर रही हूँ मेर 40 को लाँगी इधर और minus y को भेज दोंगी मैं वो तरफ, तो आपके पास मिल जाता है, 40 is equal to y, तो therefore हमें clearly मिल जा रहा है की speed of the car, जो की a से शुरू हो रही है, is nothing but 60 km per hour, और जो हमारी speed of the car है, which is starting from the second point, which is nothing but your b, और इसका answer हमें मिलने वाला है, 40 km per hour, तो भाई, यह जादा weightage के questions है, इस वास्ते यह थोड़े लंबे है, lengthy questions है, practice करोगे तो बहुत easy है, और सिर्फ इसमें concept समझना है, ताकि अगर आपको similar problems ही देंगे, वो लोग exam में आपको करने आ जाए, और अगर lucky enough रहोगे, तो dicto same problem भी आ सकता है, सिर्फ numbers change हो सकते हैं, त इसके साथ हम लोग आते हैं solution के end पर, और अगर आपको solution समझ में आता है, बहुत अच्छी तरीके से, students का रिष्टा दिल से लेकर दिल तक है, तो अगर आप लोग को समझ में आ जाता है, तो please guys channel को like, share, subscribe करने से पीछे, बिल्कुल भी मत हटिये, ताकि आप जैसे बहुत सा of the day, तो चलिए बढ़ते हैं